बच्चो प्रारंभिक लेखों के पुस्तकों के अंतरगत हमने देखा कि किस प्रकार एक वैपारी अपने वैपार में प्रतिदिन होने वाले वैभारों को याद रखने के लिए उनका लेखा करने के लिए पंजी प्रविष्टियों का प्रियोग करता है ये पंजी प्रविष्टियां ही जनरल एंट्रिस कहलाती है जब हम इनको कई भागों में विभाजित कर देते हैं या इसका एक परिवर्थित रूप के अगर बात की जाए तो उसे हम सहायक बही के रूप में देखते हैं वास्तों में सहायक बहियां जो पुराने जो मरे जनरल्स हुआ करते थे उनहीं का एक परिवर्थित रूप है आए देखते हैं सहायक बहियां क्या है और ये कब बनाई जाती है तो अगर हम सहायक बहियों की बात करें। रारंबिक लेकों की पुस्तकों के नंतर्गत गरत रूप प्रविष्टियों का को सबसे बटत ये हैं कि तो वहां हम कई तरह के वयवार के करेंस कहिए कोई नगत वेवहार रहता है कोई माल से संबंदित रहता है कोई संपत्यों के क्रेविक्रह से संबंदित रहता है कई वेवहार ऐसे भी हमारे सामने आते हैं जो क्रेवापसी विक्रेवापसी से संबंदित होते हैं तो यह अलग-अलग प्रकृति के वेवहार होते हैं और इन अगर उदहार क्रैवी के रहे हैं यह जो माल होना चाहिए याने ऐसे वस्तुका जिसको हम फिर से वापस बेचने लेकिन अगर यही क्रेविक्रे संपत्तियों से संबंदी तो उसको सहायक बही की बात करते हैं तो इसके बारे में एक बात तो यह जान लेना ज़रूरी है कि वास्तों में यह जनरल के ही एक अंग है और विश YOTAs अने अलग-अलग तरीके के जो विभार होते हैं उनसे इसका संबंध होता है और अगर हम बात करें कि यह जो जनरल के वर्गी करण के अन्तरगत आते हैं तो किस-किस भागों में इंको विभाजित किया गया है तो आई एक नज़र डाले जनरल के वर्गी करण पर या जिसे हम जनरल का उप विभाजन भी कहते हैं तो सबसे पहले हम इसमें देखते हैं कि इसकी अंतरगात हम क्रे बही बनाते हैं विक्रे बही बनाते हैं फिर हम क्रे वापसी बही बनाते हैं विक्रे वापसी भाई हम इसके अंतरगत बनाते हैं फिर हम प्राप विपत्र भाई बनाते हैं दे विपत्र भाई बनाते हैं मुख्य जन्रल बनाते हैं और उसके बाद हम खुद्रा रोकड भाई यानिकी पिटी कैश्पूग भी बनाते हैं अब इसमें हम यह देखते हैं कि यह सारे जो वर्गी करण है यह वास्तों में सहायक भहियों के प्रकार ही हैं एक नजर हम सहायक भहियों के अन्य प्रकार पर डाले तो इसके अंतरगत रोकड भही भी आती है खाता ना बोलका रोकड बही शब्द का प्रियोगम यहाँ पर करते हैं और अगर रोकड बही के विभाजन की हम बात करते हैं तो इसके अंतरगत साधारन रोकड बही दुए स्तंभी रोकड बही और त्री स्तंभी रोकड बही तीन तरह की रोकड बही आती है किसी भी वैपार में जब नगद वैभार प्रभावित होता है तो वहाँ पर तीन चीजे प्रभावित होती है एक तो रोकड दूसरा बैंक और तीसरा बट्टा तो ये तीन चीजे जब एक साथ प्रभावित होती है तो जो भी प्रश्ण जिनको हम हल कर रहे हैं उसकी बनाना है यह संब्धित व्यवहार है तो वहां पर साधारन रोकडबही से काम चल जाता है लेकिन यहीं हम देखते हैं कि कई बार बैंक और रोकड एक साथ प्रभावित होते हैं एक ही प्रश्ण में बैंक से संब्धित कुछ प्रविष्टिया दी जाती है तो अब दोनों की प्रविष्टिया कहीं कहीं करनी है, तो हम दोनों को एक साथ करके दुए स्तंभे रोकड भई बना लेते हैं तीसरा जो होता है कई बार बट्टा भी इसमें इंक्लूड हो जाता है यानि रोकड है बैंक के साथ में बट्टी संबंदी प्रेश्ट जो है वो दिये हुए तो हम इसी कॉलम में एक अन्य बट्टा कॉलम भी एड़ कर देते हैं तो जो होता है वो त्री स्थम्भी रोकड भही बन जाता है आये इनके प्रारूप पर एक न पर्टिकुलर एलेफ और अमांट कॉलम डेबिट साइड में प्राप्त करते हैं और सेम टू सेम इतना ही हम फिर क्रेडिट साइड में प्राप्त करते हैं अब इसका पूरा का पूरा प्रारूप साधारन रोकड भही के साथ जैसा ही है लेकिन हमने रोकड भही की विश्यस आविकरे की दशा में बट्टा दिया यी लिया जाता है। तो बट्ट का कॉलम् भी इस बट्टा दो कॉलम होने के कारण इसको हम दूस्तम्भी यानि डबल कॉलम कैश्ट बुक कहते हैं ठीक इसी तरह जब बैंक कैश और बट्टा तीनों एक साथ प्रभावित होते हैं तीनों के लिए हमको रोकड भई बनाना यानि कि त्री स्तम्भी रोकड भई अगर हमको बना बैंक लिखते हैं और एक में डिसकाउंट लिखते हैं और यह डेविट साइड का और सेम जो कॉलम है वो क्रेडिट साइड में बनते हैं तो यह तो बात कहीं हमने रोकड भई की अब अगर हम क्रेय बहियों पर एक ध्यान दे हमने सिर्फ नाम देखा है कि कौन-कौन सी क्र क्रेय बही की तो क्रेय बहियों में केवल और केवल उद्भार माल के के सम्द्धी लेका किया जाता है अगर नगद माल से समद्धी कोई transaction है कोई व्यभार है तो उसका लेखा हमको क्रै बही में नहीं करना है दूसरी बात केवल उधार माल के क्रै का ही लेखा हमको क्रै बही में करना है उधार संपत्ती उधार किसी प्रकार की कोई स्थाई संपत्ती अस्थाई संपत्ती हो तो उसके क्रै का लेखा हमको क्रै बही म लेखा हम यहां पर करते हैं यहां हम यह सकते हैं कि केवल उधार माल के विक्रे का लेखा किया जाता है यहां पर भी संपत्यों के विक्रे से इसका कोई संबंध नहीं होता है यानि कि संपत्यों के विक्रे का लेखा में इसके अंतरगत नहीं करते हैं विक्रे बही के संबंध में एक जो सबसे महत्पूर्ण बात ध्यान में रखना है वो हमको यह ध्यान में रखना है कि अगर प्रेश्ण में विक्रे के अंतरगत स्विकृति या वापसी की शर्त पर माल भेजा गया है कई बार वैपारी जो होते हैं वो जो दूसरे पक्षकार जो होते हैं उनको कुछ माल भेजते हैं कि अगर आपको रखना है तो स्विकृत करना है तो आप उसको रख सकते हैं और या तो फिर उसको वापस कर सकते हैं तो जिसे हम सीधे शब्दों में कहते हैं स्विकृति या वापसी की शब्द पर माल भेजना तो अगर कोई माल स्विकृति या वापसी की शर्ट पर भेजा गया है तो इसका लेखा हम को विक्रेव आपसी बही और विक्रेव आपसी भी बनाते हैं तो अगर हमको क्रेव आपसी बनाना है तो हम अपने प्रश्ण में देखेंगे कि कहां कहां पर जो हमने माल बेचा था वो वापस आया केवल जो क्रेव वापसी वाले जो वेवार होते हैं उनका लेखा में इसके अंतरगत करते हैं बहुत साधारन से शब्दों में संशिप्त में हम इनका लेखा यहां पर कर देते हैं ले का छती ग्रस्त होना या प्रेशन की शर्त पर जो माल होता है तो बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिनके कारण माल को वापस करना पड़ता है तो जब हम इनका लेखा करेंगे क्रेवापसी बही में तो एक बात का हमको विशेश ज्यान रखना है कि अगर कारण दिया गया है प पेचे गया थे उनमें से जो भी माल वापस आ गया है हमारे पास विक्रे किया था हमने और वो माल अगर वापस आ गया हमारे पास तो विक्रेवापसी के रूप में हम इसका लेखा करते हैं और यहां पर भी हमको कारण लिखना जरूरी हो जाता है कि कि किस कारण से वो हमार करें है तो क्यूंकि आपने माल किसी को बेचा है अब आपको राशी दिलेगी तो वह की लिए हो जाता है प्राप्त होनी होती है तो यह प्रकार से हमको प्राप्त राशी होती है और इसका जो लेखा होता है वो जिस तरह हम क्रेवापसी भाई विक्रेवापसी भाई क्रेवाई विक्रेवाई में सारांश उसका लिखकर बनाते हैं तो ठीक इसी तरह सारांश लिखकर हमको कि कहां से हमको प्राप विपत्र प्राप्त हुआ ह इसी तरह से साराश लिखकर हम प्राप विपत्र भाही का निर्मान कर लेते हैं और ठीक इसी तरह से हम देविपत्र भाही का भी निर्मान करते हैं अब प्राप विपत्र से जस्ट अपोजिट जो है वो देविपत्र हो जाता है यानि कि एक ऐसा पत्र जिस पर कुछ राशी क को भुक्तान हमको करना है हमने किसे से माल खरीदा था भविश्य में उसको लिख के दे रहे पत्र पर कि इस तिथी को हम आपको भुक्तान कर देंगे तो जिस तिथी को भुक्तान करना है और जिस वेवहार के लिए भुक्तान करना है इसका एक संशिप्त लेखा हम देविपत पर इत्रभाई के अंतरगता करते हैं ऐसके साथ के यहां पर मुख्य जन्रल भी बनाते हैं हम बहुत सारे हैं होते हैं जिनके लिए अलग से खाटा बनाने की जरूरत नहीं होती है हमने देखा कि जो उधार क्रेव एक लेकिन इसके बाद भी अगर आप प्रश्ण में देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स आ जाते हैं जो इन से हट के हैं कुछ नए हैं तो उनके लिए अलग से खाता बनाने की जरूरत नहीं हम एक मुख्य जनरल बनाते हैं और मुख्य जनरल में वो सारी प्रविस्ट करते हैं चाहें वो संबंदितो और उसके बाद अमसी लेजर में पोस्टींग कर सकते हैं तो क्या ज़रूत है? अलग से सहायक भाहिं रखने की क्या महत्तु है? इसके क्यों जरूत है क्यों आवश्यक्ता है? आए इस पर एक नज़े डालें सबसे पहले तो समय और श्रम की बचत होती है क्योंकि जो हमारे जनरल्स होते हैं उनकों कई भागों में बाट देते हैं नगत को अमलग कर देते हैं और अलग-अलग जो कारी होते हैं वो अलग-अलग लोगों को अश्रम विभाजन के अंतरगत अलग-अलग लोगों को सौब देते हैं तो इससे समय भी बचता है और श्रम की भी बचत होती है दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें चल कपट पर नियंत्रण रहता है क्योंकि जो है वो फेयर है नगत जो है वो रोकडबही में चला जाता है जितनी भी उधार प्रविष्टिय जितने भी करना हो तो उसमें सुगमता होती है आपको अगर से संबंदित विवरां प्राप्ति करने तो आपको देखने हो तो आप उसकी बहिएं में जाके देख सकते हैं तो बहुत आसानी से किसी पर्टिकुलर अगर किसी वैभार के बारे में अगर आपको जानकारी प्राप्ति करनी है तो बहुत आसानी से आप सहायक बहियों के द्वारा प्राप्ति कर सकते हैं दूसरी एक बात यह है कि अशुद्यों की इसमें जो संभावना होती वो कम होती है कई बार जब आपन जनरल्स करते हैं तो जनरल एंट्री गलत हो जाती है और उसके अधार पर जब हम लेजर पोस्टिंग करते हैं तो वहां पर गलती की संभावना बराबर बनी रहती है लेकिन सहायक बहियों के द्वारा हम उधार को अलग कर देते हैं नगत को अलग कर देते हैं और साथी साथ इन सभी वेवहारों के लिए बहियों को भी अलग-अलग कर देते हैं तो यह एक ऐसे परिस्थिती बनती है जहां पर तुरुटियों की संभावना कम होती है अगले एक बिंदू पर हम नज़ा डाले तो इसमें खतोनी में भी सुविधा होती है अब क्यूंकि सारे वेवहारो बहियों पर अलग-अलग तरह के उनको बस ध्यान में रखते हुएं बहुत आसानी से खतोने इनकी कर सकते हैं साथी साथ एक बात यह भी देखने में के लिए आती है कि सभी वैपारी के लिए उप्योगते हैं चाहे वो छोटे स्थर पर कारी कर रहो हो या बड़े स्थर प कोई जानकारी प्राप्त करनी है तो आपको केवल क्रेव उठा के लिए जाना है विक्रे से संबंदी तो इनको एक इस इस तान पर लाने ले जाने में बिसुविदा होती है और एक मत्रपूर्ण बात यह कि हिसाब किताब जो होते हैं वो सुरक्षित हो जाते हैं जब भी जब वरगे कर देते हैं तो अपने कुछ नियम होते हैं और ज्यान में रखते हुए ही हम जनरल का प्रचन करते हैं जनरल के अप उपभाजन के अपने कुछ नियम होते हैं जैसे कि पहला नियम ये कहता है कि किसी व्यवसाय में कितनी सहायग भही रखनी है ये डिपेंड करता है उसके आकार पर या उसके प्रकृती पर किस तरह का वैपार है, कितना बड़ा वैपार है, क्या उसकी स्थिती है, क्रे विक्रे की क्या स्थिती है, इस पर डिपेंड करता है कि वो कितनी सहायक बहिया अपने वैपार में रखेगा कई दूसरे हाँ पर हम देखतें कि जनर्रेल के lên के बाद एक ही प्रकार के साधे उसे संबंधित नतल yard के वे गवली उद्वापसी बापसी संबंधित लेखें तो विख्रय वापसी बहीं है तो इंका को विशेज़ ध्यान रखना होता है उतनी वह सायक भाया रखता है और एक मतपूर बात की आवशकता अनुसार सहायग भाई की जो संख्या है इसमें कमीho वर्दि की जा सकती है आपके वेपार का स्वोरूप बदलता तो इसमें फॉस्ट कॉलम डेट काता है और सेकेंड पर्टिकूलर हम लिखते हैं फिर इसके बाद इन्वाइस नंबर बिजक रमांग और फिर खाता प्रिस्ट एलेफ उसके बाद दो कॉलम राशियों के लिए आते हैं जिसमें एक में हम अमाउंट लिखते हैं और दूसरे म और की कोई amount है तो उसको पहले amount कॉलम में निखेंगे बास करने के बाद पिर हम उसको ने सपरकार के बारे में हमने ऐक ला का निरमाढ क्राइबही का निर्मार्ण किस प्रकार किया जाता है हमने देखा कि क्रैवठी निर्मार्ण केवलक उधार क्राइ के लिए करते हैं दूसरी बात हमको जान लेने ज़रूरी है कि केवल माल संबंधी उधार क्रह होना चाहिए, संपत्ती से संबंधित नहीं होना चाहिए और एक चीज़ हमको यहां पर विश्य जियान रखना है कि स्विक्रिती या वापसी की शर्त पर भेजा गया माल, प्रेशन पर भेजा गया जो माल होता है उसको हमको इसके अंतरगत प्रविश्टी उसकी नहीं करनी है आए क्रे भही के प्रारूप पर एक नज़र डाले जब हम क्रे भही के प्रारूप का निर्माण क्रे भही समन्दे प्रश्णों को हम हल करते हैं तो कुछ इस तरह का प्रारूप हम अपने सामने रखते हैं जिसके अंतरगत सबसे पहले डेट पर्टिकुलर विवरन कॉलम और एलेफ उसके बाद जो amount column होते हैं वो दो होते हैं एक तो amount column होता है जिसको कई बार हम details column भी बोलते हैं और दूसरा होता है net amount column जब हम विवहार की entry करते हैं तो प्रश्ण के according जो भी विवहार रहता है उधार क्रहसे संबंदित उसको हम विवरन column में लिखते हैं लेकिन उसके पहले हम उसका डेट डालते हैं एक उधारन के तौर पर जैसे हमने यहां पर देखा कि 2010 एक जन्वरी मोहन से उधार माल खरीदा तो सो डबबे पैंसिल के दर पांच रुपए प्रती डबबा तीस किताबे दर दस रुपए प्रती किताब इस तरह का वैवार है हमारे सामने जब हम क्रेब ही में इसकी पोस्टिंग करेंगे इसको लिखेंगे तो एक तो हम पूरा का पूरा विवरन लिखते हैं और कई बार हम इसको संशिप्त में भी लिखते हैं बहतर होगा कि हम इसको संशिप्त यहां पर पूरा का पूरा विवरन लिख दे क्योंकि बहुत छोटे-छोटे से जो इसकी बि भेंग गभड़ा के दर 30 रुपए प्रती डबा तो यहाँ पर उसके नीचे हम लिकेंगे सो डब्बे पैंसिल के दर प्रती डबा 30 रुपए नीचे हम क्याकुलेशन करेंगे 30 गुनिच 100 और दूसरा यहां पर इसी तरह सेट हैं हमने जो ऊछे दी किताब किस दर से खरी दी और टोटल कितनी हुई इस नहीं दी गई है तो हम अपने अमाउंट को डारेक्ट नेट अमाउंट में लिख सकते हैं और टोटल करके फिर बंद कर सकते हैं जब हमारी क्रेब ही कम्प्लीट हो जाए लेकिन अगर बट्टा भी दिया गया है तो हम किस तरह से लिखेंगे इस प्रश्ण में हम देख रहे हैं सोहन से उधार माल खरीदा दस डिब्बे पैंसिल दर सो रुपए प्रतिडब्बा व्यपारी छूट दी 10 प्रतिशत हम इसको किस प्रिकार लिखेंगे अपनी क्रेब ही में सोहन से माल खरीदा डैश करके उसके नीचे लिखेंगे अब दस डिब्बे पैंसिल दर सो रुपए प्रतिडब्बा अब यह सो गुड़ी दस जो एक हजार रुपए है इसकी एंट्री हम करेंगे पहले अमाउंट कॉलम में हम डारेक्ट इसको नेट अमाउंट में नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर बट्टे से संबंधित बात भी कह कगी गई है तो इस एक हजार को लिखेंगे हम अमांट कॉलम में और फिर यहीं विवरण में हम माईनस करके दर्च आएंगे माईनस व्यापारीक बट्टा 10 प्रतिशत्थ और अब अमाउंट कॉलम में ही एक हजार का दस प्रितिशत यार्नी की सो रुपय वहाँ पर लिखेंगे फिर हमें आप पर एक लाइन कीज के बंद करेंगे अब जो दोनों का डिफरेंस है एक हजार माइनस सो नो सो रुपय अब हम उसकी पोस्टिंग नेट अमाउंट कॉलम में करेंगे तो एक बात का आप माउंट कॉलम में लिखेंगे फिर बटा वाइनस करेंगे और फिर उसके बाद जो आती है विवरण में लिखना है लिदि दिखना है दूसवरा एक तरीका होता है कई बार बहुत सार एक हीवे पारी से कई सारी चीजोंस काई तो इनकी पूस्टिंग हम अलग-अलग ना करके एक बार ही विवरण में कर लेते हैं फिर उसके मांट को बाहर लिखते हैं जैसे कि यहां पर हम देखते हैं कि श्याम ट्रेडर से माल खरीदा सूती कपड़ा 700 रुपए, रेश्मी कपड़ा 300 रुपए, उनी कपड़ा 200 रुपए अब क्योंकि वेवार एक साथ किये गए हैं तो इनके प्रविष्टी हम किस प्रकार करेंगे? क्रेब भाही में लिखेंगे इनकी प्रविष्टी हम किस प्रकार करेंगे? क्रेब भाही में लिखेंगे श्याम ट्रेडर से माल खरीदा, रेश्मी कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे सूती कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे और उनी कपड़ा उसके अमाउंट लिखेंगे और उसके बाद जो balance amount आती है उसको हम net amount column में लिखेंगे तो किस किस तरह के प्रश्ण होते हैं किस तरह से हम इनको इनका लेखा करते हैं इसको जानने के लिए आएए हम क्रेवही से सम्बंदित कुछ प्रश्णों को देखें निम्नलिकित व्यवहारों से गिरेश ब्रदर्स की क्रेवही तयार केजे एवं क्रेवहाता भी खोड़िये वर्श 2011 में जन्वरी एक निकिता सेल्स से 5% व्यपारिक बट्टे पर निम्नमाल खरीदा पंद्रा साड़ी म्रिग्नैनी दर 300 रुपए प्रतिसाड़ी 25 साड़ी रूपमती दर 250 रुपए प्रतिसाड़ी 10 जन्वरी कवीता सेल्स से 10% व्यपारिक बट्टे एवं 2% नगत बट्टे पर माल खरीदा रेश्मी कपड़ा 500 रुपए उनी कपड़ा 1500 रुपए सूती कपड़ा 25 रुपए यहां पर क्रे बही और क्रे खाता दोलों ही खोलना है सबसे पहले हम गिरिश ब्रदर्स की पुस्तकों में क्रे बही बनाएंगे और जैसे कि हमने जाना कि जब हम क्रे बही बनाते हैं तो इसके अंतरगतन केवल उधार क्रे को लिखते हैं और मुखे रूप से जिस साड़नी का प्रयोग करते हैं जो टेप टेबल बनाते हैं यहां पर उसमें कुल मिलाकर 6 कॉलम होते हैं जिसमें सबसे पहला कॉलम जो होता है वो डेट का होता है दूसरा कॉलम विवरण का होता ह है पाटिकुलर जिसे हम कहते हैं उसके बाद को इसमें इन्वईस नंबर और एक कॉलम होता है और छलास्ट कॉलम में हमको नेट लिखनी होती है तो सबसे पहले हम पहला जो हमारा विवार है उसकी एंट्री करेंगे पहले विवार में एक जन्मेरी को बीचिशन से खरीदा गया है तो सबसे पहले हम लिखेंगे पूरा निकिता से खरीदा और चीज हमने खरीदी है इसका हम पूरा जब हम क्रेवा ही बनाते हैं तो मुख्य रोप से इसमें किसी प्रकार के कोई बहुत सारी क्यालकुलेशन नहीं होती है लेकिन इसका जो लिखने का तरीका है अब वि खरीदा है पंद्रा गुड़ित तीन सो यानि पैतालीसो रुपए की हमने यहां पर नगनैनी साड़ी खरीदी है जिसे हम डिटेल कॉलम में लिखेंगे पहले और उसके बाद इसी निकिता सेंसी से ही 25 साड़ी रूप मती दर 250 रुपए प्रती साड़ी इस प्रकार हम इसका लिखेंगे और इसके नीचे इसकी कैल्कुलेशन को दर्शाया जाएगा 25 इंटी फाइप इक्वल टू सिक्स थाउजन तू हंड़िए और इन दोनों को हम टोटल कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें पांच प्रतिशत वैपारिक बढ़का निकालेंगे तो दोनों तरह की जो साडिया है हमका कुल मुले जो है टोटल जो वैल्यू है वह है तैन थाउजन सेवन फिफ्टी तो इसमें अब हम फाइपरसेंट डिस्काउंट क्याल्कुलेट कर लेंगे जो कि आएगा 537.50 और इसको भी हम क्योंकि डिस्काउंट है और डिस्काउंट हम नेट प्राइ जो कपड़ा उसका हमने अलग अलग यहां पर लिखा हुआ है जैसे कि रेश्मी कपड़ा 500 रुपए का उनी कपड़ा पंद्रा सो रुपए का और सूती कपड़ा 25 रुपए यहां पर कमाल हमने खरीदा है और फिर तीनों का जो टोटल है उस पर हम 10 परसेंट करेंगे तो सबसे पहले जब हम 4500 पर टैन परसेंट कैश्ट डिस्काउंट करेंगे तो 450 आएगा इसको हम 4500 में से माइनस कर देंगे तो 4050 यहां पर आएगा यहां जिसे हम बाहर लिखेंगे एक चीज़ हम को आपर ध्यान में रखनी है कि क्योंकि यह हमारा हमारी क्रे बह आपर दिया गया है लेकि नगत बट्टे की नगत व्यभार की हम पर नहीं करनी है तो नगत बट्टा को हम पर इंग्नोर करना है तो कुल मिलाकर नेकिता से जो खरीदा गया था उसकी नेट थावजन तो एक तो अगर हम गीरिश ब्रदर्स के पर्चिस बुक का टोटल करते है तो चैयलों तो बहुता है 14262 दूपैस तो हम यहां इस अपर क्रैख खाता भी बनाना है तो हम यह पर क्रेख खाता बनाएंगे और जिस तरह से हमने पूरे समय कborg ça लिखेंगे टो जिस तरफ हैं बनाते हैं लेजर के कडियन खाता है यहाँ पर खोलेंगे और डेबिट साइट में हम डेट पर्टीकुलर अमॉंट लिखेंगे और क्रेट खाता है और जनरल एंट्री के आधार पर हमको पर लेजर पोस्टिंग करनी है जब भी हम किसे से माल खरीदते हैं तो वहां पर हमारी एंट्री में क्रेट खाता पर्ची साइट में हमको हापने लिखना है तू निकीता सेल्स वाइट थैन थाउजन तू हंग्रेट क्राइब करनी है तू कविता सेल्स फोर थाउजन फुटी और इस तरह से हम इस अकाउंट को क्लोज देंगे निमनलिकित लेन देनों को जै प्रकार्श रिनहल्पी क्राइबाही में लिखिए और खताउनी कीजिए पर 2006 एक जन्वरी मेसल्स प्रकार्श ब्रदर से खरीदा 50 रुपय दर्जन की दर्शे 10 दर्जन पैंसिल जिस पर वैपारिक बट्टा 10 प्रतिशत है 30 रुपय दर्जन की दर्शे 5 दर्जन पैंसिल जिस पर वैपारिक बट्टा 10 प्रतिशत है 10 जन्वरी मेसल्स राम स्टोर से खरीदा 25 रुपय प्रतिदर्जन की दर्शे 10 दर्जन पैंसिल वैपारिक बट्टा 8 प्रतिशत पंद्रा जन्वरी मेसर बजरंग ट्रीडर से खरीदा बीस रुपय प्रतिदर्जन की दर्से दस दर्जन पैन से वैपारीग बटका 5 परेश्ट प्रेश्ट इस प्रेशन में देख रहें कि को एक तो क्रेब ही बनानी है और खतावनी भी करने यह इसको लेजर पोस्टिंग हमको करनी है तो हमको यह देखना होगा कि इस पूरे कौर्शन में कौन-कौन से पक्ष प्रभावित हो रहा है किनका किनका नाम आता है उन सभी के लिए हम अलग से लेजर पोस्टिंग करेंगे फिलहाल जब हम जै प्रकाश सिना के बुक में पर्चेस बुक बनाएंगे तो हम पर हमको केवल पर्चेस यानि की उधार करेंगे प्रविस्टी करनी है तो सबसे पहले यहां पर हम दो हजाच्छे जनवरी एक को उधार करेंगे जो कि हमने मेशर्स प्रकाश ब्रदर से खरीदा दस दर्जन पैंसल दर पचास रुपए प्रती दर्जन और क्याल्कुलेश प्रती दर्जन की दर से 5 इंटू 30 यह 150 हो जाएगा और टोटल हम डिटेल कॉलम में लिखेंगे 500 और 150 को और टोटल इसका करेंगे 650 अब हमको इसपे क्योंकि 10% डिस्काउंट दोनों में ही था तो इसलिए हम इसको कंबाइन केल्कुलेट कर ले रहे हैं और 650 का 10% डिसकाउ हम लेस कर देंगे तो 585 हमारी अमांट हो जाएगी उसके बाद 10 जन्वरी को हम यहां पर मिसस राम स्टोर से खरीद रहे हैं उसकी एंट्री हम कर देंगे मिसस राम स्टोर से खरीदा 10 दर्जन पैंसिल दर 25 प्रती दर्जन तो 10 इनकी 25 250 और इस पर हमको 8% डिस्काउंट द देते हैं तो यह हो जाएगा 20 रूपीर और नेट अमांट जो है इसकी वह हो जाएगी 230 और नेक्स्ट हम 15 जन्वरी को में से खरीद रहे हैं तो यहां पर हम यहां पर इसका विबरन लिखेंगे में से खरीदा 10 दर्जन पैंसिल दर 20 प्रती दर्जन तो 10 इंको 20 200 दर्जन दर 30 प्रती दर्जन तो यह टोटल कॉलम में हम इसको लिखेंगे और यह हो जाएगा 200 और 300 500 और अब इस पर हमको 5% जो ट्रेड डिसकाउंट है वह काल्कुलेट करना है तो 5% हम यहां पर ट्रेड डिसकाउंट कर देंगे डोनों को जोर के तो 25 रूपीस यहां पर ट्रेड 290 ROrrwind और ठाइल मैं केंचाउंट करने और तेता पर 25ivi इन कार्ता तो यहां पर हम खाटा प्रभावीत हो रहा हम्म को भी स्राइन को यहां सब्सकों में आफित इस्था मीजन पर हम जब्सकू बहुत जबहुत हो बनायंगे तो क्योंकि यहां पर हमारी श्राइब कोर्डिंग जब हमने मेंसे प्र। से माल-खरीदा तो हमारी जंड्रल-एंट्री हुई है क्रै खाता डेबिट मेंसित प्रकॉ pastry क्कॉ canción दरस के खातों को दो हजारचें जन्वरी एक मेस्की डेट डालेंगे और सकी अवाउंट है पांच सो पच्चाइसी रुपए और यहीं पर हम इसको फ्लोस लगेंगे उसके बाद एक पॉइंट हमने क्रे के लिए देखा था मेसर्स राम स्टोर से भी हमने माल खरीदा था तो उनका खाता भी यहां पर प्रभावित हो रहा है तो यहां हमारी जनरल एंट क्रे और हमने किया था वह था मेसर्स बजरंग ट्रेडर से अब क्योंकि यह जो अलग-अलग क्रे हैं इसले बना रहे क्योंकि वास्तों में यहां पर हम क्रे खाता नहीं बना रहे हैं हम यहां पर जिन जिन वेक्तियों से हमने जिन वेपारियों से माल खरीदा है उन वेपा को लिखेंगे 475 रुपे से इसके मौंट लिखेंगे और बंद कर देंगे रमेश क्लॉट स्टोर्स फरीदाबाद के निमनलिखी त्लेन देनों को क्रय वहियु में दर्ज कीजिए 3 अप्रेल 2010 DCM Limited दिल्ली से कपड़ा क्रय किया 300 मीटर कोटन का कपड़ा दर 40 रुपे प्रती मीटर की दर से 100 मीटर बूलन का कपड़ा दर 110 रुपे प्रती मीटर की दर से इंपर ट्रेट डिसकाउंट दिया गया 10% और वेट दिया गया 10% अप्रेल 10 सियाराम ब्रदर्स मुंबई से क्रै किया 150 मिटर सिल्क कपड़ा 150 रुपय प्रती मीटर की दर से 200 मेटर कोटन का कपड़ा 40 रुपय प्रती मीटर की दर से इस पर ट्रेड डिसकाउंट है 15 प्रतिशत और weight दिया गया 10 प्रतिशत अप्रेल अठारा गोयल पनीचर दल्ली से उधार क्रेक किया चार टेबल प्रती टेबल एक जार रुपए दस कुर्सी प्रती कुर्सी तीन सो रुपए 25 अप्रेल को रिमरमंड मिल्स लिम्टेड मुंबई से क्रे किया 150 मीटर कौटन का कपड़ा तर सो रुपए प्रती मिटर कीदर से सो मीटर वूलन का कपड़ा दर एक सो तीस रुपए प्रती मीटर की दर से इस पर ट्रेट डिसकाउंट है 20 परसंट और वेट है 10 परसंट साथ ही साथ इसमें गाड़ी भाड़ा लगाया गया दो सो पचास है इस प्रेश्ण में हमको रमेश क्लॉथ हाउस फरीदाबाद की पर्चेस बुक यानि की क्रेव बही बनानी है अब प्रेश्ण में जो भी विवरंड दिये गया है इससे सम्मदित उनको डेट डालकर यहां सब्सक्राइब का विवरंड दिया गया है डिस्यम लिमिटेट डिल्ली से खरीदा और क्या-क्या हमने खरीदा है उसको हम लिखेंगे यहां पर तीन सो मीटर कपड़ा दर चालिस रुपए प्रति मीटर कि दर से तो डिटेल कॉलम में हम इसके अमाउंट लिख देंगे 110 रुपए प्रति मीटर कि दर से 11,000 रुपए और इन्वाइस नंबर में इसका जो इन्वाइस है ए 112 इसको हम डाल देंगे अब डिटेल कॉलम में हम देख रहे हैं कि पुल मिलाकर 23,000 रुपए का कपड़ा यहां पर खरीदा गया है और प्रेश्न में यह भी जानकारी द है और उसके बाद इसमें हमको वेट भी एड करना है तो सबसे पहले हम प्रेट डिसकाउंट निकाल लेते हैं 23,000 का 10% हम प्रेट डिसकाउंट क्यालकुलेट करेंगे जो की 2300 से हम इस 10% डिसकाउंट याने 2300 को लेस करेंगे तो 20,700 हमको हमल जाएगा और अब इस 20,700 पर ह हम निकालेंगे तो 20,700 का 10% हम इसमेंट करेंगे 2070 और यह टोटल हो जाएगा 22,770 अब इसके कॉस्ट और वेट को हम अलग-अलग कर देंगे और उसके बाद फिर हम टोटल इमाउंट के कॉलम में इसको लिखेंगे तो कॉस्ट इसके थी 20,700 यह हम अलग लिखेंगे वेट की जो एमाउंट है वह है 2070 और फिर तोटल जो एमाउंट है वह हम टोटल कॉलम में 22,776 अब अब अप्रेल को हम देख रहे हैं CRM ब्रदर्स मुंबई से खरीदा है हमने तो इसकी कर लेंगे CRM ब्रदर्स मुंबई से खरीदा उसके बाद हम इसके लिखेंगे 150 मीटर सिल् एक पचास रुपदा को देख रहे हैं कि तीस यांदब जो है मांट है और इस पर हमको करना है तो प्रेश्ण में दिया गया है कि पंद्रा प्रतिशाथ 15 परसंट करना है तो थर्टी थाउजन पाइवंडर्ड का 15 परसंट यानि 4575 हम इसमें ट्रेट डिसकाउंट माइनस कर देंगे तो यह हमारे परसंट आएगा 2593 इसको जब हम इसमें एड कर देंगे तो यह टोटल हो जाएगी 28518 आप क्योंकि आपको कॉस्ट और वैट को अलग करके दर जाना है तो कॉस्ट को हम 25925 कॉस्ट के कॉलम में लिख देंगे वैट की जो एमाउंट है 2593 इसको वैट के कॉलम में लिख अब 25 अप्रेल को में आपर देख रहे हैं रेमंट मिल्स लिम्टेट मुंबई से खरीदा है तो इसका विवरेंट हम यहाँ पर लिखेंगे रेमंट मिल्स लिम्टेट से खरीदा 150 मीटर का कपड़ा दर 100 रुपे प्रती मीटर की दर से और इसके अमाउंट हो जाएगी 15,000 उसके बाद हमें आपर देख रहे हैं कि 100 मीटर बुलन क्लॉथ खरीदा है दर 130 रुपे प्रती मीटर की दर से तो इसका विवरेंट यहाँ पर हम लिख लेंगे 100 मीटर बुलन क्लॉथ दर 130 रुपे प्रती मीटर और 13,013,000 इसके अमाउंट आ जाएगी डिटेल कॉलम में अब इन दोनों को जब हम टोटल करेंगे तो 28,000 आ जाएगा और अब इस 28,000 पर हमको 20% ट्रेट डिस्काउंट लगाना है तो 28,000 का 20% अम ट्रेट डिस्काउंट लगा लेंगे जो कि 5600 आएगा और इस 28,000 में से 5600 हम माइनस कर देंगे और 22,400 यहां पर हमको इसकी बैलनस तोटल अमाउंट मिल जाएगे उसके बाद हम इसमें वेट हमको एड करना है 10% वेट है तो 22,400 का 10% हम इसमें कैलकुरेट करेंगे जो कि 2240 आएगा इसको हम इसमें एड कर देंगे 24,640 और फिर क्योंकि इसमें गाड़ी भाड़ा चार्ज दिया हुआ है तो गाड़ी 3,890 आप क्योंकि इसमें से को स्वेट को अलग करना है तो यहां पर हम देख रहे हैं कि क्योंस जो इसकी दिसकाउंट के बाद की जो होती है वही इसकी ओरिजनल कॉस्ट होती है तो किवल प्रजिनल कॉस्ट जो है इसकी उत्यूं कॉस्ट कॉलम में लिखेंगे 22,400 और वै भी अडिशनल एक्सेंस होते हैं उनके लिए हम अलग-अलग कॉलम बनाते जाते हैं तो यहां पर एक ही अडिशनल एक्पेंस जो है गाड़ी भाड़ा उसको हम यहां पर लिख देंगे 250 और फिर टोटल इमांट हम टोटल कॉलम में लिखेंगे 24809 और अब जब हम इस पूरे पर्चेस बुक का टोटल करेंगे तो हम यहां पर देखते हैं कि पर्चेस की जो कॉस्ट है पर्चेस की गई गुड्स की वह है 69,025 और टोटल जो वैट लगाया गया है वह 6903 फ्राइट जो है गाड़ी भाड़ा जो है वह 250 है और टोटल अमांट जो है इसकी फाइनल अम हम यहां पर कंभाईन करेंगे जो कि होगी वर्चेस अकांट डेपीट ब्हाट कऑं लि में सब्सक्राइब टु डीयू अलिमितेट डुण्य धेलोस मृदर्य ूर्डेमंद अब यहां पर हम देख रहे है कि एक पाइद है टोटाल जो टोटल वालवा कॉलम है मैं धिकॉर तो उसको डेबिट साइड में तो लिकेंगे फिर हम देख रहे हैं यहां पर डीसे अम लिमिटेट की इसमें से कितनी है तो यह हम को टोटल अमाउंट यहां पर देख रहे हैं और क्रेधायर का आर्शियम पर लितेडेगे और थीसरे पार्टी है टो रेमॉन्स विंटेट कोम्हें यहां पर चुर्विज्यम शने सब्स्क्राइब करेंगे और इसके फिर्वंट मोर्स साइड में की गई तो आपने देखा कि किस प्रकार हम क्रेवाही का लेखा करते हैं कई बार हमको इस तरह के प्रश्ण भी आते हैं कि क्रेवाही के साथ साथ क्रेवाता भी बनाना थो क्यूवова वास्तों में हमने देखा अभी जब हम प्रश्ण भाल कर रहे थे तो क्रेव पहीओं का ययोग आता था उसको खे फाल फ्रेट्स करते हैं और नगद से समंदित होती हैं तो यह मोग क्या जानने चंट हो एक वाला एक रिष् screw Dieses ने इक लिए दूसरी के आप़ी कह सकते हैं कि स्शुद्ध क्या जानने के लिए जब काम के साथ क्रेड वापसी को माइनस कर देते हैं ये काम घर भाता है वह सहायक भाहियों में तो शुद्ध क्रेड जो होता है उसकी जानकारी हमे क्रेड दुश्य घाने मिल जाती है तो यह तो बात थी ness जो संबंतों प्रैशनों पर मास्भाव नाजम आले.